हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम mp board के new syllabus और blue print के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि सेशन 2022 और 2023 के लिए, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट्स चैनल पे नए हैं Class-9th से 12th तक के, वो सभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि mp board से जुड़ी सारे रिलेटेड सब्जेक्ट्स के अलावा आपको जो syllabus wise question important question answer है वो भी मिल सके। और साथ ही साथ में वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक भी करें। तो शुरुआत करते हैं। तो जो न्यू blue print आया है इसमें थोड़े से चेंजेस है आपके लिए, ठीक है। तो जो यहाँ पर स्टूडेंट्स है उनको थोड़ी सी दिक्कत आ रही होगी समझने में, तो यहाँ पर मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर दूंगी जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं जाएगी। और mp board ने एक और चेंजेस किया है आपके syllabus में, जो कि आपका syllabus होगा वो एकदम सेम syllabus होगा सीबीएसई के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बारे में यहाँ पर mp board ने जो है अभी reduced syllabus भी आपके लिए यहाँ पर जारी होगा, क्योंकि जो reduced syllabus है वो सेम syllabus अब कहा गया। देखिए एक पॉइंट में आपको यहाँ पर बताया गया, पहले क्या होता था reduced syllabus आपका अलग से आता था। mp board के जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उन्हें अच्छे से पता होगा, पिछले वर्ष भी जब reduced syllabus आया लगातार वर्षों में, तो जो reduced syllabus हो रहे थे उन चीजों में टॉपिक क्या थे यहाँ पर mp board डिसाइड करता था। लेकिन इस वर्ष जो syllabus है ना वो सीबीएसई से डायरेक्टली होगा, यानी यहाँ पर सीबीएसई में जो सेम फॉलो होगा syllabus वही फॉलो किसमें होगा, mp board में। तो यदि मान लीजिए सीबीएस में अब हम एज्यूम करते हैं, मान लीजिए आप Class 12th में, ठीक है, आपके Class 12th में सीबीएसई में क्या हुआ है, आप सीबीएसई में मान लीजिए चैप्टर 2 जो है रिड्यूस है, ठीक है, जैसे कि पतंग पार्ट था काव्यखंड में वो रिड्यूस है। तो अब यही mp board में भी होगा, mp board में भी रिड्यूस होगा, यानी mp board में भी आपको चैप्टर नंबर सेकंड नहीं पढ़ना होगा। तो ये पैटर्न आधारित होगा, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि अब यहाँ पर पाठ्यक्रम इससे लिया गया सीबीएसई से तो पेपर भी सीबीएसई के जैसे होगा, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट था कि ये बताया जा रहा था कि सीबीएसई के जैसे पेपर पैटर्न होंगे, तो नहीं, ये गलत है, क्योंकि जो mp board का पैटर्न है वो पेपर लेने का अलग है और सीबीएसई का तो बिल्कुल चेंजेस है। तो अब वो आप यहाँ पर डिफिकल्टीज हो जाएगी, तो उसको दिमाग से निकाल दीजिए। यानी अब आपको जो पेपर है वो बिल्कुल mp board के जैसे देना, उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन syllabus सेम होगा, जितना सीबीएसई रिड्यूस करेगा उतना mp board में रिड्यूस होगा। तो अब आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो blue print योजना है वो यहाँ पर मैं आपको बता देती हूँ। जो blue print में आपके प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट मार्किंग होंगे, जैसे इंटरनल मार्क्स जो होते हैं स्कूल से आपको जो मार्क्स मिलते हैं वो कैसे होंगे, तो यहाँ पर थोड़ा सा डिवाइड कर दिया गया है। जो प्रैक्टिकल यहाँ पर कैसे होंगे, सैद्धांतिक अंक बताए गए हैं और अन्य विषयों हेतु बताए गए, ठीक है। जैसे कि कुछ आपके फिजिक्स केमिस्ट्री में आपको क्या होते थे, बायोलॉजी में प्रैक्टिकल्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो त्रैमासिक अर्धवार्षिक आपकी परीक्षा होगी ना, इसके भी प्रोजेक्ट में प्लस करके जो अंक जोड़े जाएंगे वो भी कितने कितने परसेंटेज में होंगे, कुल पाँच परसेंटेज यहाँ पर आपको उसका मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कुल प्राप्त अंक का पाँच परसेंट बताया गया है।
तो ऐसे ही आपका जैसे त्रैमासिक हो गया, छमाही हो गया, और इन सभी को जो जोड़कर अधिभार आयोजित किया होगा वो इसी कैटेगरी में फाइव प्लस फाइव की कैटेगरी के अनुसार जोड़ा जाएगा, ठीक है। जैसे पाँच परसेंट तिमाही में से पाँच परसेंट यहाँ पर अर्धवार्षिक से, तो ये भी महत्वपूर्ण रखते हैं। दस परसेंट टोटल मान लीजिए बहुत होता है, तो ये भी आपको अच्छे से कवर करना होगा। लेकिन यहाँ पर आपको बेनिफिट मिलेगा प्रोजेक्ट और प्रैक्टिकल्स में, क्योंकि जो प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स होते हैं इसमें आपको स्कूल के द्वारा नंबर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर जिन स्टूडेंट्स के प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट्स नंबर अच्छे हो गए उनके परसेंटेज ऊंचे हाई बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फायदा इसका मिलेगा। पहले केवल प्रायोगिक के होते थे, प्रोजेक्ट के उतने एक आध विषय का यहाँ पर बेनिफिट मिलता था, परंतु आपके जो प्रोजेक्ट है लगभग सभी विषय में बताए जाते हैं, उसमें भी आपको अब इसके बेनिफिट मिलेंगे, ठीक है। इसमें जो पहले वाली व्यवस्था है वो क्या सेम है, वो है अंक व्यवस्था, यानी यहाँ पर जो मूल्यांकन की है वो एकदम सेम है, उसमें कोई चेंजेस नहीं करेगा। और यहाँ पर जो प्रायोगिक विषय है वो तो यहाँ पर पचहत्तर का होता है जिनमें प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। लेकिन जिनमें प्रैक्टिकल यहाँ पर नहीं होंगे वो कितने अंकों के बनेंगे प्रश्न पत्र, अस्सी अंक के। और उसमें यहाँ पर क्या होगा, जो प्रोजेक्ट हो गए वो अलग से जोड़ लिए जाएंगे, जो बीस अंक बचे जाएंगे समझ लीजिए प्रोजेक्ट के, ठीक है। स्वाध्याय छात्रों के लिए आंतरिक मूल्यों का प्रावधान नहीं किया गया। तो यहाँ पर ये जो अस्सी अंक के प्रश्न पत्र बनाए गए हैं ये स्वाध्याय छात्रों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर इनको स्वाध्याय जो प्राइवेट होते हैं स्टूडेंट्स उनके लिए है। यहाँ पर पूरा ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है। आपके जो पेपर हो गए किस प्रकार से हायर सेकेंडरी के लिए हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, मराठी जो आपके सब्जेक्ट होते हैं ये कैसे होंगे, किस आधार पर इनको डिसाइड किया गया, ठीक है। तो अस्सी नंबर के हो गए सैद्धांतिक। और यहाँ पर जो ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनमें क्या होते हैं प्रैक्टिकल नहीं होता, ठीक है। ये जनरली ऐसे सब्जेक्ट है जिनमें प्रैक्टिकल नहीं होते, लेकिन प्रोजेक्ट सब में है। मैंने आपको बताया बीस बीस अंक के, तो कुल सौ अंक इस प्रकार से होंगे। पहले यहाँ पर पूरा सौ अंक का आपका पेपर होता था, प्रोजेक्ट वाले सेवेंटी फाइव के होते थे, लेकिन अब यहाँ पर प्रोजेक्ट वाले में चेंजेस आ गए, ठीक है। तो प्रायोगिक यहाँ पर आपका अंक बढ़ाकर कितना तीस यहाँ पर है, और जिनमें प्रैक्टिकल्स होते हैं आपके फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी, ये सत्तर अंक के कर दिए गए हैं। तो यहाँ पर आपको ये देखना है, इसमें प्रोजेक्ट के भी तीस अंक आपको ज़्यादा मिल रहा है। तो एक चीज़ जो मैंने आपको आपको डिक्लेयर करी वो यहाँ पर सीबीएसई का पैटर्न था, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन था कि क्या हमारे पेपर सीबीएसई के पैटर्न पे होंगे, जैसे सीबीएसई में पिछले वर्ष टर्म वन और टर्म टू पर आधारित है। लेकिन अब यहाँ पर आपको याद रखना है जो आपके पेपर होगा वो mp board के आधार पे होगा। देखिए प्रश्नों का स्तर चालीस परसेंट है, सरल फोर्टी फाइव परसेंट है, सामान्य पंद्रह और बाकी यहाँ पर जो कठिन परसेंटेज है। लेकिन आपको याद रखना है जो प्रश्न है ये जो यहाँ पर आपको दिख रहा है परसेंटेज, ये mp board में होता है, ठीक है। तो सीबीएसई बोर्ड में ऐसा नहीं होता है, सीबीएसई बोर्ड पूरा चेंज पेपर होता है। तो यहाँ पर आपका सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सिलेबस जो है वो इंस्पायर है किससे, सीबीएसई से, यानी जो सीबीएसई मैंने आपको बताया ना बिल्कुल जो chapter wise है वैसे ही आपका रिड्यूस। अब आपको रिड्यूस चैप्टर जो है आपके अलग से नहीं आ सकते, यदि mp board जारी करता है तो आप उसको अच्छे से नोट कर सकते हैं, ठीक है। और यदि जो भी बच्चे इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं सिलेबस की, किस प्रकार से mp board का सिलेबस है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई, वहां पर आप जा सकते हैं या गूगल पर सर्च कर सकते हैं W W dot board जानकारी dot com, ठीक है। तो यहाँ पर आपके विषयात्मक और विश्लेषणात्मक जो प्रश्न होते हैं और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन वो फोर्टी परसेंट वेटेज में है। इसी प्रकार से ट्वेंटी परसेंट के आधार पर बांटे गए। तो आज के इस वीडियो में हमने mp board द्वारा जारी न्यू ब्लूप्रिंट और syllabus के बारे में बात की। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों तक वीडियो को जरूर शेयर करेगा। जितने बच्चे चैनल पर हैं सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में। Thanks for watching.